गुड मॉर्निंग, मैं हूं दीप्ति शर्मा और आप सभी का स्वागत करती हूं इस खूबसूरत से कार्यक्रम में जिसका नाम है bhagyam. और आज हमारे इस कार्यक्रम में हम एक से लेकर नौ mulank तक की रीडिंग करेंगे, वो भी ऑरेकल कार्ड रीडिंग होगी और जिसमें हम जान पाएंगे बहुत सारी बातें, जैसे कि आज mulank एक से लेकर नौ तक के जातकों के लिए क्या गाइडेंस है, आज उन्हें क्या करना चाहिए, किन बातों को फॉलो करना चाहिए, क्योंकि आज का दिन है बहुत ही खास, क्योंकि आज हम जिन ऑरेकल कार्ड्स का इस्तेमाल कर रहे हैं वहाँ पर हम सिर्फ ब्लेसिंग देख रहे हैं कि हमें आज शिव शक्ति ऊर्जा हमारे जातकों को, हमारी ऑडियंस को क्या ब्लेसिंग्स दे रही हैं। तो आइए दोस्तों, बिना देर के अपने हम कार्यक्रम की आज शुरुआत करते हैं और जानते हैं mulank एक से लेकर नौ तक के जातकों के लिए कि आज हमें क्या ब्लेसिंग्स मिल रही हैं। लेकिन कौन सा है आपका mulank यदि आप नहीं जानते, एक छोटा सा एग्जाम्पल देती हूँ। अगर आपकी डेट ऑफ बर्थ है 18 यानी कि 18 है, तो एक और आठ को आप जोड़ते हैं तो जोड़ आता है नंबर नौ, तो नंबर नौ होगा आपका mulank. और आज की तारीख है 17 march 2024। आज की तारीख 17, एक और सात को जोड़ते हैं तो जोड़ आता है नंबर आठ, नंबर आठ जिसके स्वामी है शनि। तो क्या आज की गाइडेंस है हम जानेंगे, लेकिन आज का जो एपिसोड है वो बहुत खास है क्योंकि हम बात करने जा रहे हैं आज एक ऐसे सब्जेक्ट की जिसके बारे में समय-समय पर कई गुरुओं ने अपने रूप से उसे लोगों के समक्ष प्रस्तुत किया है। तो आज हम बात करने जा रहे हैं एक बहुत महत्वपूर्ण विषय जिसे कहा जाता है विज्ञान भैरव तंत्र की। हम कई विषयों पर बात करते हैं, चाहे योग से संबंधित बात करें, ध्यान से संबंधित बात करें, किसी अनुष्ठान से संबंधित बात करें, या फिर एक व्यक्ति के आध्यात्मिक उन्नति की बात करें, ना केवल आध्यात्मिक बल्कि शारीरिक, मानसिक, भावनात्मक हर प्रकार की उन्नति की। तो जब विज्ञान भैरव तंत्र की बात आती है तो एक वो विषय है, एक वो ज्ञान है जो भगवान शिव ने माँ पार्वती को साक्षात दिया था। और इस विषय के अंदर भगवान शिव ने कई प्रकार के मेथड्स बताए हैं जिसके माध्यम से कोई भी साधारण व्यक्ति अपने आप को एक असाधारण व्यक्तित्व में परिवर्तित कर सकता है। और ये जो मेथड है ना, मुख्य मेथड जो है वो सारे श्वास प्रश्वास को लेकर है। हमारी पूरी ज़िंदगी में हम हर चीज़ को अपनी मर्जी से चला सकते हैं, लेकिन क्या अपनी श्वास के ऊपर हमारा बहुत ज़्यादा कंट्रोल होता है? नहीं होता। कुछ सेकेंड्स के लिए या कुछ क्षण के लिए आप ज़रूर उस पर अपना कंट्रोल दिखा सकते हैं, लेकिन बाकी तो कहीं ना कहीं जो योगी हैं, जो नियमित रूप से अपने श्वास प्रश्वास का जो है अभ्यास करते हैं, वो इसके माध्यम से बहुत कुछ प्राप्त कर सकते हैं। तो हमारी ज़िंदगी की सबसे साधारण ऐसी चीज़ जो कि हमारे लिए साधारण है लेकिन वास्तविकता में बहुत ही असाधारण है, जो हमें जन्म से मिलती है और हमारी जन्म और मृत्यु को सुनिश्चित करती है कि यहाँ तक कि श्वास है उसके बाद व्यक्ति जो है वो मृत घोषित कर दिया जाता है। तो ऐसे में जो श्वास का जो ये चक्र है ना, इसे अगर हम साध लेते हैं और वो भी भगवान शिव के द्वारा कहे गए वचनों के माध्यम से साध लेते हैं, तो तो फिर कहना ही क्या, बहुत कुछ आप अपने भीतर जागृत कर सकते हैं। एक ऐसी रहस्यमयी अनगिनत शक्तियां आप अपने भीतर जागृत कर सकते हैं जिसके बारे में आपने सोचा भी नहीं है।
तो आइए दोस्तों, बिना देर के अपने कार्यक्रम की हम आज शुरुआत करते हैं और जानते हैं mulank एक के लिए हमें आज शिव शक्ति यानी कि माँ बाबा क्या गाइडेंस हमें आज दे रहे हैं। और mulank एक के लिए हमसे कहा जा रहा है महासदा शिवा का कार्ड है और आपको कहा जा रहा है कि आज भगवान शिव की ब्लेसिंग आपके साथ है। और ये जो ब्लेसिंग्स है ना, ये बहुत हाई लेवल की ब्लेसिंग्स हैं, क्योंकि जब महासदा शिवा की बात हो रही है तो समझ लीजिए एवरी डायमेंशन, हर डायमेंशन से आपको कृपा प्राप्त हो रही है। आज आपका जो ज्ञान है, आपका जो ब्रह्म ज्ञान है, अंतः ज्ञान है, अंतःकरण की जो बुद्धि है, प्रज्ञा जिसे हम कहते हैं, वो बहुत ही उच्च कोटि की होने जा रही है। आज के दिन आप जिस भी सब्जेक्ट से रिलेट करते हैं, अगर आपका प्रोफेशन जो भी है, अगर आप एक विद्यार्थी भी हैं, तो अपने पर्टिकुलर फील्ड जिसके प्रति आप अपना भाव रखते हैं कि मैं इसके बारे में जान पाऊँ, मैं इसमें अच्छा कर पाऊँ, चाहे आप एक हाउस मेकर ही क्यों ना हो, अगर आप भोजन ही क्यों ना बनाते हो, तो उसमें भी आज जो है आपको एक ऐसी जानकारी प्राप्त होगी जो आपको कहते हैं कि पारंगत बना सकती है उस विषय के अंदर। तो आज आप जिस भी फील्ड से हैं, जिस भी विषय से हैं, वहाँ पर आपको विजडम मिलेगी, ग्रोथ मिलेगी, आपकी इंटेलिजेंसी बढ़ने वाली है भगवान शिव की कृपा से। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं mulank दो के लिए हमें हमारे शिव शक्ति यानी माँ बाबा क्या गाइड कर रहे हैं आज 17 march 2024 के लिए। और mulank दो के लिए हमको कहा जा रहा है नीलकंठ का काम है। नीलकंठ जो हैं भगवान शिव आज आपको अपनी पूरी ब्लेसिंग दे रहे हैं। और वो जो ब्लेसिंग आपको दे रहे हैं ना, वो सबसे पहले तो ये दे रहे हैं कि आपकी पॉजिटिव थॉट प्रोसेस हो, आप ऑप्टिमिस्ट बने। हर बात के लिए शंका या हर बात के लिए लॉजिकल होना या एक साथ दो दो रास्तों पर चलना, that is not possible. आपको कहा जा रहा है कि ग्रोथ अगर आपको लेनी है ना, तो आपको अप टू द मार्क एक चीज़ के बारे में सोचना पड़ेगा, केवल अपना लक्ष्य या जिस भी कार्य को पूर्ण करना है। अगर आप भटकेंगे, कभी डिलेमा में रहेंगे, कंफ्यूजन की स्थिति में रहेंगे, तो अपने अच्छे खासे काम को बिगाड़ लेंगे। तो आज भगवान शिव की, वो भी नीलकंठ महादेव की वो ऊर्जा आज आपको मिल रही है, जहाँ पर वो आपको क्या सिखा रहे हैं कि जहर को पी लो, अपने कंठ में रोक लो। इसका अर्थ साफ है कि वाणी पर नियंत्रण रखो। आज परिस्थिति कितनी ही विपरीत क्यों ना हो, लेकिन अपनी वाणी से नकारात्मक बातें आज आपको नहीं बोलनी है, बल्कि ऑप्टिमिस्ट बिहेव आपको आज आज रखना है। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं mulank तीन के लिए हमें माँ बाबा यानी कि भगवान शिव और शक्ति हमें आज क्या गाइड कर रहे हैं mulank तीन के लिए 17 march 2024 के लिए। और mulank तीन के लिए हमसे कहा जा रहा है अर्धनारीश्वर का कार्ड है। आपको कहा जा रहा है कि आज के दिन जो भी काम करें उसके अंदर बैलेंसिंग होना बहुत ज़रूरी है, हारमोनी होना बहुत ज़रूरी है।
सफलता अगर दिमाग पर चढ़ जाए तो बड़ी ही नकारात्मक हो जाती है, कहीं ना कहीं अहंकार के भाव में आ जाती है। लेकिन अगर वही सफलता हमारे हृदय में रहे, ग्रैटिट्यूड में रहे, तो वही ग्राउंडिंग भी हमें देती है और साथ ही साथ ग्रोथ भी। तो आज का दिन जो है वो आपको कहा जा रहा है कि अपनी शिव शक्ति ऊर्जा को बैलेंस करें। आज के दिन आप जितना ज़्यादा हाई रहने वाले हैं उतना ही ज़्यादा आपको ज़मीन पर भी होना ज़रूरी है। तो ग्राउंडिंग मेडिटेशन ज़रूर करें, क्योंकि कुल मिला के बैलेंस रखना है पर्सनल लाइफ में भी और प्रोफेशनल लाइफ में भी, और साथ ही साथ अपने भीतर अपने लव और कंपैशन में भी। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं mulank 4 के लिए हमें माँ बाबा यानी कि शिव शक्ति ऊर्जा आज क्या गाइड कर रही है 17 march 2024 के लिए mulank 4 के लिए। और हमको कहा जा रहा है mulank 4 के लिए हनुमान जी का कार्ड है। आपको कहा जा रहा है कि हनुमान जी जो हैं वो भगवान शिव के ही रुद्र अवतार हैं और वो आज हनुमान स्वरूप में आपकी सुरक्षा करने आए हैं। आज के दिन वो आपको कह रहे हैं कि गाड़ी चलाने में सावधानी बरतें, किसी भी प्रकार के ज़बरदस्ती के वाद विवाद से अपने आप को बचा के रखें, दूर रखें। और कहते हैं कि जब किसी व्यक्ति के कोई गुरु नहीं होते तो हनुमान जी ही गुरु के रूप में उनको उनका मार्ग प्रदर्शित करते हैं, उन्हें सही मार्ग पर लेकर आते हैं। तो आज के दिन आपको कहा जा रहा है कि साक्षात हनुमान जी जो हैं वो आज आपकी सुरक्षा करने वाले हैं, आपका साथ देने वाले हैं, आपको ताकत देंगे। हो सकता है आपके विरोधी जो हैं वो बहुत ज़्यादा, आपके कॉम्पिटिटर्स जो हैं वो आपको हराने की कोशिश करें, लेकिन बालाजी की कृपा से सारी चीज़ें आपकी बेटर आज हो जाएंगी। तो क्या करना है आपको, आप अगर संभव हो सके तो हनुमान जी के मंदिर जाएं, किसी भी सिद्ध स्थान जाएं और उनके चरणों में अपने आप को पूर्ण रूपेण आज आप समर्पित कर दें। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं mulank 5 के लिए हमें हमारे शिव शक्ति यानी कि माँ बाबा क्या गाइड कर रहे हैं आज 17 march 2024 के लिए। और mulank 5 के लिए हमको कहा जा रहा है अर्धनारीश्वर का कार्ड है। फिर से जो है आपको कहा जा रहा है mulank 5 के जातकों को कि आज के दिन जो है अपने बड़बोलेपन से बचना है। वही बोलें जो कि वास्तविकता में जैसा व्यवहार आप अपने साथ करना चाहते हैं या करवाना चाहते हैं, क्योंकि आप जो भी ब्रह्मांड में देते हैं वही आपको कई गुना लौटकर मिलता है। आज आपको कहा जा रहा है कि आज के दिन आपके कथनी में और करनी में अंतर नहीं दिखना चाहिए। उतना ही कमिटमेंट आज आपको करना है जिसे कि आज आप पूर्ण कर सकें, अन्यथा बात ठीक नहीं है। क्योंकि भगवान शिव और शक्ति दोनों की ही आज आपको ब्लेसिंग मिल रही है और वो आपको जीवन में संतुलन सिखा रहे हैं। आज आपको बता रहे हैं कि कैसे लाइफ में ग्रोथ के साथ साथ ग्राउंडिंग भी रखना उतना ही ज़रूरी है। आपका दिन शुभ हो।
आइए जानते हैं mulank 6 के लिए हमें शिव शक्ति ऊर्जा क्या गाइड कर रही है आज 17 march 2024 के लिए। और mulank 6 के लिए हमें कहा जा रहा है दक्षिणेश्वरी काली का कार्ड है। आपको कहा जा रहा है कि आज वो आपको ब्लेसिंग दे रही हैं दीर्घायु होने के लिए। आज आपको ब्लेसिंग दे रही हैं कि आप पूर्ण तरीके से स्वस्थ रहें, आपकी लंबी आयु हो और इसके लिए विशेष आपको वो दक्षिणेश्वरी काली माँ जो हैं उनका कंप्लीट आपको प्रोटेक्शन आज मिलने वाला है। आपको कहा जा रहा है कि आज का जो दिन है आपको वैसे तो हमेशा ही करना चाहिए, लेकिन विशेष आज के दिन हो सकता है कि देवी माँ किसी रूप में आपकी परीक्षा लेने भी आ सकती हैं। तो जो भी व्यक्ति आपसे उम्र में छोटे हैं या फिर पद में छोटे हैं उनके साथ किसी प्रकार का दुर्व्यवहार ना करें, स्पेशली तब जब वो एक महिला हो। आपको और ये भी कहा जा रहा है कि आपको आज के दिन अपनी माता का भी सम्मान करना है, उनसे आशीर्वाद लेके आपको आगे बढ़ना है। साथ ही साथ ये भी आ रहा है कि आपकी जो कुलदेवी हैं उनकी भी कृपा आज आपको मिल सकती है। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं mulank 7 के लिए माँ बाबा यानी कि शिव शक्ति आज हमें क्या गाइड कर रहे हैं 17 march 2024 के लिए। और mulank 7 के लिए हमको कहा जा रहा है आदि योगी का कार्ड है। आपको कहा जा रहा है कि आज के दिन आपको अपने गुरु से ज़रूर मिलना चाहिए। आज आपको अपने गुरुओं का आशीर्वाद ज़रूर लेना चाहिए। अगर मौका मिल सके तो उनसे बात अवश्य करें, उनका आप आशीर्वाद लें। और स्पेशली अगर आपके कोई गुरु नहीं है या आपने कोई दीक्षा नहीं ली है तो आपको कहा जा रहा है कि योग के माध्यम से, ध्यान के माध्यम से आप अपनी हायर सेल्फ से, अपने इष्ट से कनेक्शन बनाएं, क्योंकि वही आपके गुरु हैं। भगवान शिव को अपना गुरु बनाइए। और आपको स्पष्ट कहा जा रहा है कि आज आपकी ग्रोथ जो है वो उन्हीं के हाथ में है। तो जो भी ब्लेसिंग्स आपको मिल रही हैं या जो भी गाइडेंसेस आपको मिल रही हैं आज के दिन आपको उसी को फॉलो करना चाहिए, क्योंकि कहते हैं ना गुरु वाक्यम सदा सत्यम। तो जो भी आपकी ज़िंदगी में अगर कोई हर्डल होगा, कोई परेशानी भी होगी और उन्होंने झूठे ही अगर कह दिया कि जाइए आपका काम होगा, तो वो ब्लेसिंग जो है ना वो आज आपको आगे ग्रो कराने वाली है। तो आज अगर आपके गुरु से आप नहीं मिल सकते हैं तो सिंपली जाइए भगवान शिव के मंदिर में और आप माथा टेकिए और उन्हें अपने गुरु रूप में स्वीकार कीजिए। आइए जानते हैं mulank 8 के लिए हमें माँ बाबा आज क्या गाइड कर रहे हैं। आज 17 march 2024 के लिए आज की जो तारीख है उसका जोड़ भी है नंबर 8 और mulank 8 की हम बात कर रहे हैं और हमें गाइड किया जा रहा है माँ बगलामुखी का कार्ड है। आपको कहा जा रहा है कि आज के दिन माँ बगलामुखी की कृपा आपके ऊपर है, तो किसी भी प्रकार का अगर कोई मुकदमेबाजी है तो वहाँ भी आपको सफलता मिलेगी कोर्ट कचहरी के मसलों में। और अगर कहीं ना कहीं आपको अगर आपके शत्रु परेशान कर रहे थे तो वहाँ पर भी आज आपकी जो है माँ सपोर्ट कर रही हैं आपको।
सुरक्षा दे रही हैं। साथ ही साथ देवी माँ आपको ये भी कह रही है कि आज आपकी वाणी में इतना आकर्षण होगा कि आपको लोग आपसे अट्रैक्ट होंगे। आज अगर आपको कहीं प्रेजेंटेशन देना है, कहीं आपको भाषण देना है, कहीं पर भी आपको कुछ बोलना है, तो वहाँ माँ की कृपा से आप जो बोलेंगे वो लोग जो हैं आपकी तरफ आकर्षित होंगे, आपके साथ जुड़कर काम करना चाहेंगे। तो कुल मिला के आज माँ बगलामुखी आपके ऊपर अपनी कृपा बनाए हुए हैं। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं mulank 9 के लिए हमें माँ बाबा आज क्या गाइड कर रहे हैं आज 17 march 2024 के लिए। और mulank 9 के लिए हमको कहा जा रहा है, आज हमसे कहा जा रहा है mulank 9 के लिए आज माँ प्रत्यंगिरा का कार्ड है। और जब देवी प्रत्यंगिरा का कार्ड आता है तो ये बहुत ही उग्र देवी हैं, ये दश महाविद्याओं की भी उग्रता रखती हैं, उनसे भी अधिक उग्र हैं। तो आज आपको कहा जा रहा है कि जब माँ प्रत्यंगिरा आपकी ज़िंदगी में आज आपको ब्लेसिंग दे रही हैं, तो आज आपके जीवन में कोई भी ऐसी चीज़ जो या कोई भी ऐसा वस्तु या कोई ऐसा व्यक्ति जो आपके सामने तो बहुत अच्छा बन रहा है, मीठा मीठा बोल रहा है, लेकिन पीछे से अगर आपकी जड़ काट रहा है, तो ऐसा कोई भी व्यक्ति है या ऐसा कोई भी घटनाक्रम है जो आपके लिए ठीक नहीं है, तो वो आज आपकी ज़िंदगी से बिल्कुल हट जाएगी। या फिर आपको कहा जा रहा है कि अपने आप को इतना स्ट्रांग बनाइए, मेंटली इतना स्ट्रांग बनाइए कि आप ऐसी किसी भी नकारात्मक वस्तु को या व्यक्ति को अपने जीवन से let go करा पाएँ। तो आज माँ की ब्लेसिंग है और आपको आज कहते हैं ना कि डीक्लटर करना है अपनी लाइफ को, अपने घर को। आपका दिन शुभ हो। तो दोस्तों ये थी रीडिंग हमारी 1 से लेकर 9 mulank तक की। हम परमात्मा से प्रार्थना करते हैं आप लोग हमेशा खुश रहें, स्वस्थ रहें, आप सभी का मंगल हो। आप सभी हमारे कार्यक्रम को इतना प्रेम और सम्मान देते हैं, हमारी पूरी टीम आपको धन्यवाद देती है। आपके भीतर बैठे परमात्मा को मेरा प्रणाम।